हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ एक और दूसरा चैनल है FREE STOCK MARKET CLASSES करके, अगर आप चाहो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड यस दोस्तों, यहाँ पे अगर हम लोग आज के दिन की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो बाजार बहुत ही शानदार तरीके से गैप अप ओपन हुआ एंड उसके बाद बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दे रहा था। एंड सडनली यहाँ पे हम कह सकते हैं 12 बजे के आसपास, 12:30 बजे के आसपास जो गिरावट देखने को मिली, उसके बाद बाजार बिल्कुल भी नहीं संभला एंड प्रीवियस जो क्लोज था उसको भी तोड़कर नीचे चला गया। इसलिए आप देख सकते हो हम लोगों को यहाँ पे sensex के हिसाब से बात करें तो 100 पॉइंट की गिरावट देखने को मिल रही है। ये जो थ्रिलर आज के दिन देखने को मिला, ऑब्वियसली जो डायरेक्टली इंडेक्स को देखेगा कि कितने पे क्लोज हुआ है उनको ये एक्सपीरियंस करने को यहाँ पे नहीं मिला होगा, बट जिन्होंने खुद से यहाँ पे बाजार को आज पूरे दिन यहाँ पे देखा होगा, आप देख सकते हैं ओपनिंग जबरदस्त एंड जैसे ही 12 बजे के आसपास आ गया जबरदस्त गिरावट देखने को मिली है। सो दोस्तों इसके पीछे एक लॉजिकल कारण है, एक वैलिड कारण है और जैसे मैंने कहा कि सिर्फ एक कारण है जिसके चलते ये जबरदस्त गिरावट हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो अगर आप बोलते हैं ना कि इसका जिम्मेदार किसी को ठहराना है तो उसी से रिलेटेड हम लोग बात अभी इस वीडियो में यहाँ पे करने वाले हैं। बट जैसे मैंने रिटेल इन्वेस्टर को सिखाया है, क्या सिखाया कि कभी भी इस तरीके की चीज़ें देखने को मिल जाती है, हम लोग हमेशा क्या करते हैं, प्रोसेस को फॉलो करते हैं। जो मैंने आप लोगों को प्रोसेस सिखाई है, आप बोलोगे सर कहाँ पे सिखाई है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं, देखिए एक, अ, आप लोगों के सामने वीडियो यहाँ पे आ चुका है, वही STOCK MARKET CLASSES के ऊपर ये वीडियो अपलोड हुआ था। 1.5 मिलियन के करीब लोगों ने इस वीडियो को देखा है। इतना जबरदस्त और इंपॉर्टेंट वीडियो है कि बाजार शुरू होने से पहले एंड बाजार शुरू हो जाने के बाद ये चार चीजें चेक करो, आप लोगों को जो भी ये मार्केट में जो हलचलें देखने को मिल जाती है, 80% आप लोगों को जवाब इसी प्रोसेस से मिल जाएगा। और मैं इस वीडियो में भी आप लोगों को वही प्रोसेस दिखाने वाला हूँ। चाहता तो ये चीज़ मैं यहाँ पे रिवील नहीं, मतलब चाहता तो मैं ना करता रिवील, बट फिर भी मैंने आप लोगों के लिए सारी चीज़ें यहाँ पे बताई थी क्योंकि बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर इनको ये बेसिक चीज़ें भी यहाँ पे नहीं पता है। सो अगर आपने ये वीडियो अभी नहीं देखा है तो उसका लिंक भी मैं ऊपर आई बटन पे दे रहा हूँ, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे इस चीज़ सिखाने के लिए भी 5 से दस हज़ार मार्केट में यहाँ पे लिया जाता है। सो फ्री ऑफ कॉस्ट सीख लेना, इसका भी लिंक ऊपर आई बटन पे दे दिया है। तो चलिए वापस हम लोग आ चुके हैं वीडियो के ऊपर, कंटिन्यू कर लेते हैं। देखिए sensex में गिरावट सेम, तो फिर बाकी जितने भी इंडेक्स रहेंगे हमारे nifty 50 में थोड़ी ना तेजी रहेगी, वो भी हम लोग को गिरते हुए देखने को मिल रहा है। प्रीवियस क्लोज के आप देख सकते हैं नीचे गया है। सिमिलर वे अगर आप लोग और एक इंडेक्स देखोगे हमारा कौन सा वाला, ऑब्वियसली banknifty की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, राइट, वो भी जबरदस्त गिरते हुए देखने को मिल रहा है। ऑब्वियसली banknifty तो गिरेगा ही, ऐसा नहीं हो सकता कि banknifty नीचे जा रहा है और इंडेक्स ऊपर जा रहा है करके nifty 50, ऐसा क्यों? क्योंकि आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे इंडेक्स में सबसे ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन किसी का है तो वो फाइनेंशियल सर्विसेज का है एंड फाइनेंशियल सर्विसेज में बैंक्स का बहुत बड़ा योगदान है। सो ठीक है, ये तो बेसिक चीज़ें हो गई। अभी हम लोग आ जाते हैं, जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि प्रोसेस को फॉलो करेंगे कि ऐसा हुआ क्यों। तो सबसे पहले प्रोसेस में जैसे मैंने स्टेप्स बताए, प्रोसेस मतलब स्टेप बताए, स्टेप 1 2 3 4 ऐसा चेक करना है। सो स्टेप नंबर 1 हम लोग हमेशा क्या चेक करते हैं, अमेरिकन बाजार। पर अमेरिकन बाजार को चेक करने से कोई फायदा नहीं रहेगा क्योंकि आप लोगों को पता है ये सिर्फ हमें ओपनिंग का इंडिकेशन देता है कि हमारा बाजार कैसे ओपन हो सकता है। ये कोई फिक्स 100% वाला रूल नहीं है, मैं प्रोबेबिलिटी की बात कर रहा हूँ। आपको कभी-कभी चीज़ें विरुद्ध जाते हुए भी देखने को मिलेगी कि अमेरिकन बाजार बहुत अच्छा क्लोज हुआ बट हमारा मार्केट गैप डाउन, ऐसा रेयरली देखने को मिल जाता है। सो, यहाँ पे अमेरिकन बाजार का वैसा भी कुछ काम नहीं क्योंकि वो वैसे भी कल बंद ही था, राइट। सो अमेरिकन बाजार की क्लोजिंग प्लस उसी के साथ साथ एसजीएक्स की अगर हम लोग बात करें तो इनसे हम लोगों को क्या समझ में आता है, बाजार से रिलेटेड ओपनिंग समझ में आ जाती है। बट जैसे कि हम लोगों ने देखा कि ड्यूरिंग द मार्केट हम लोग को गिरावट देखने को मिली है, जैसे मैंने आप लोगों को ग्राफ में भी सिखाया था कि यहाँ पे ओपनिंग में अमेरिकन बाजार एंड एसजीएक्स nifty देखा जाता है, बट ड्यूरिंग द मार्केट क्या चीज़ें देखी जाती है? यस, बिल्कुल सही, दो चीज़ें देखी जाती है। एक रहता है अमेरिकन बाजार का फ्यूचर एंड उससे भी इंपॉर्टेंट चीज़ यूरोपियन मार्केट की ओपनिंग। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि बारह, साढ़े बारह, एक, डेढ़ बजे के आसपास यूरोप के मार्केट ओपन होते हैं एंड वहां से हम लोग को बहुत सारे हिंट मिल जाते हैं। जैसे कि अगर आप देखोगे अमेरिकन बाजार का फ्यूचर, सो अमेरिकन बाजार के फ्यूचर की बात करें तो 125 पॉइंट डाउन है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग आ जाते हैं तो एक दिन का चार्ट पैटर्न मैं ओपन कर लेता हूँ आपके सामने एंड कैंडल स्टिक भी लगा लेता हूँ, तो आप लोगों को यहाँ पे अंदाजा यहाँ पे थोड़ा बहुत आ जाएगा। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ यहाँ पे कि चार्ट पैटर्न बिल्कुल सही लगा है या नहीं, थोड़ा सा रिफ्रेश भी कर लेता हूँ। ठीक है, अभी प्रॉपर दिखा रहा है, आप लोग देख सकते हैं। देखिए अमेरिकन बाजार का जो फ्यूचर था उसमें भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस चल रहा था, देन सडनली जो गिरावट, ये देखिए कितने बड़े-बड़े ला, लाल कैंडल स्टिक बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, राइट। आप एग्जैक्टली 15 मिनट का 10 मिनट का चार्ट पैटर्न लगा कर देखोगे तो आपको अंदाजा आ जाएगा कि उसी टाइम के आसपास बारह साढ़े बारह बजे के आसपास अमेरिकन बाजार का जो फ्यूचर है उसमें गिरावट देखने को मिली है। सो अमेरिकन बाजार का फ्यूचर में जो गिरावट हुई है वो क्या खुद से वहाँ पे कोई न्यूज़ आई है इससे रिलेटेड हुई है या फिर यूरोपियन मार्केट से रिलेटेड, तो चलिए वो भी अभी हम लोग को पता चल जाएगा। बट अमेरिकन बाजार में ये जो वीकनेस देखने को मिली है वैसे हमारे बाजार में भी गिरावट देखने को मिली है। तो चलिए दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं कहाँ पे, यस यूरोपियन मार्केट के ऊपर, जहाँ पे आप देख सकते हैं जर्मनी का मार्केट, यहाँ पे यूके का मार्केट, फ्रांस का मार्केट, सब कुछ लाल निशान में अप्रॉक्सीमेटली एक एक परसेंट गिरते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड अगर आप चेक भी करोगे, जैसे कि अगर मैं जर्मनी के मार्केट की बात करूँ तो आप देख सकते हैं, ये देखिए शुरुआत देखिए जैसे ओपन हुआ और जोरदार गिरावट। सो यही रीजन है दोस्तों कि यहाँ पे यूरोपियन मार्केट से जो प्रेशर देखने को मिल रहा है, अभी जर्मनी का मार्केट गिरा है इसका अर्थ ये नहीं कि हमारा मार्केट गिरेगा। तो आप देख सकते हैं यूके का मार्केट भी वैसे ही हम लोग को शुरुआत से ज़बरदस्त गिरते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। एंड वैसे ही अगर हम लोग थोड़ा सा और आगे यहाँ पे जाते हैं तो और कौन सा मार्केट देखने को मिलेगा, यस फ्रांस का मार्केट भी अगर हम लोग यहाँ पे चेक करते हैं सी एस सी फोर्टी, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखिए जैसे ही ओपन हुआ ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिला प्रीवियस क्लोज को तोड़कर। सो यहाँ पे मैंने आप लोगों को एक बात बताई कि फिलहाल का माहौल किससे रिलेटेड पॉपुलर है। यस आप सभी लोगों को पता है फिलहाल का माहौल रशिया से रिलेटेड बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, क्योंकि यूरोप, यूरोप की अगर हम लोग कंट्रीज़ की बात करें तो उनमें तो यही देखने को मिल जाता है। एंड सभी यूरोपियन कंट्रीज़ अगर इतना नेगेटिव परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं तो मेरा तो फोकस बाय डिफॉल्ट कहाँ पे जाना चाहिए, यस रशिया के मार्केट के ऊपर मेरा फोकस वहाँ पे चला जाता है। एंड दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, आप देख सकते हैं जितने भी यूरोपियन मार्केट्स है सब में हम लोगों को यहाँ पे प्रेशर देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड इसी चीज़ को दोस्तों यहाँ पे कंफर्म करने के लिए यहाँ पे मैं आगे आना चाहूँगा किधर, रशिया के मार्केट के ओर। और दोस्तों हम लोगों को यहाँ पे रियल यहाँ पे रीजन मिल चुका है, रशिया के बाजार में कुछ तो गड़बड़ देखने को मिल रही है, जो कि आप चाहो तो गूगल करके चेक कर सकते हो।
आठ परसेंट से ज़्यादा रशियन मार्केट क्रैश होते हुए देखने को मिल रहा है। दोस्तों आठ परसेंट आप देख सकते हो यहाँ पे इंडेक्स में अगर आप लोग देखोगे तो और कुछ मिलेगा ही। आठ अभी देख सकते हो लगभग सवा आठ परसेंट लग रहा है कुछ तो बहुत बड़ी खबर यहाँ पे आई होगी, जरूर चेक करना यहाँ पे पड़ेगा। वॉर से रिलेटेड ही कोई ना कोई खबर यहाँ पे रहेगी एंड वार्निंग जैसी चीज़ें भी यहाँ पे रह सकती है। सबसे ताज़ा न्यूज़ कौन सी देखने को मिल रही थी? यस, क्या रशिया ने यहाँ पे नाटो से रिलेटेड स्वीडन फिनलैंड के ऊपर कोई अटैक तो नहीं कर दिया? तो ये भी आप लोग जरूर यहाँ पे चेक करके एक बार देख लेना। बट मैक्सिमम जो हम लोग ढूंढ रहे हैं कि कहाँ से पानी यहाँ पे मतलब बहना शुरू हो चुका है, तो उसका मेन रीज़न दोस्तों ये रशियन मार्केट ही है, जहाँ पे आप देख सकते हो साढ़े आठ परसेंट। दोस्तों मैं स्टॉक की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इंडेक्स की बात कर रहा हूँ। इतना, और ये देखिए मैं बोलते जा रहा हूँ तब तक ऐसा लग रहा है अभी ये नौ परसेंट भी आ जाएगा। इतना भयंकर गिरावट हम लोग को देखने को मिल रहा है। एंड अगर आप चार्ट पैटर्न देखोगे, थोड़ा सा मैं एक दिन का चार्ट पैटर्न ओपन कर लेता हूँ, ये देखिए कैसा जोरदार गिरावट है। और इससे आप लोगों को और क्लैरिटी नहीं मिलेगी, थोड़ा कैंडल ओपन कर लेता हूँ, ये देखिए और कुछ है ही नहीं, सिर्फ लाल कैंडल स्टिक आप देख सकते हो। तो ये मेन रीज़न है दोस्तों, रशिया का मार्केट में कोई ना कोई बहुत बड़ी खबर यहाँ पे आ चुकी है। शायद से मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ, आप लोगों के सामने भी आ जाएगी, आप गूगल करके एक बार देख लेना, राइट। बट इतना कह सकता हूँ कि यही से हम लोगों को कोई ना कोई अपडेट एंड फिलहाल वॉर से रिलेटेड ही चीज़ें चल रही है, कोई ना कोई वैसा ही अपडेट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला होगा। सो यही रीज़न है दोस्तों। एक बार वापस मैं ऊपर जाके चेक करता हूँ, ये देखिए लगभग नौ परसेंट के करीब अभी पहुंच चुका है रशियन मार्केट। सो रशिया का मार्केट ये धाराशायी होते हुए देखने को मिल रहा है और उसके पीछे का रीज़न है यूरोपियन मार्केट्स भी हम लोग को टम्बल होते हुए देखने को मिल रहे हैं। उसी का इंपैक्ट डो जोन्स का फ्यूचर पे भी आ गया और उसी का इंपैक्ट कहाँ पे आ गया? यस, हमारे इंडेक्स के ऊपर भी आ गया, nifty फिफ्टी के ऊपर आ गया, sensex के ऊपर आ गया। तो यही चीज़ें दोस्तों मैंने आप लोगों को बताई थी कि मैक्सिमम आप लोगों को सवाल के जवाब इसी प्रोसेस से, इसी स्टेप से मिल जाएंगे, जो कि आप लोग देख सकते हैं। और आगे जाके कोई रॉकेट साइंस नहीं, मैं आपको यही पढ़ाते रहता हूँ। अगर आप देखोगे लगभग चार साल हो रहा है इस चैनल को, यही चीज़ें मैं रिपीट करते रहता हूँ और कुछ है नहीं। एक बार वो प्रोसेस आ गया, एक बार गाड़ी सीख गए कि कैसे चलानी है, उसके बाद थोड़ी ना कुछ नया चीज़ रहता है, वही गियर से रिलेटेड चीज़ें, वही क्लच से रिलेटेड, वही ब्रेक से रिलेटेड, वही चीज़ें रहती है। सो यही प्रोसेस है, आप इसको फॉलो करोगे तो मैक्सिमम चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे समझ में आ जाएगी। देखा गया तो ये ट्रेडर लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि उनके पोजीशन, इसीलिए कहता हूँ दोस्तों कि मैंने वो वीडियो भी बनाया था, आप लोगों को कहा था कि इन्वेस्टर को इससे ज़्यादा कोई लेना देना है नहीं। इनफैक्ट ट्रेडर लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है कि जब भी ये यूरोपियन मार्केट्स ओपन होते हैं सावधानी से ट्रेड लेना चाहिए। कभी भी आपके पोजीशन चेंज हो सकते हैं यहाँ पे, कभी भी स्टॉप लॉस ट्रिगर हो सकते हैं, इतना बड़ा बड़ा खबर कभी भी यहाँ पे सामने आ जाता है। सो उसी का बेस्ट एग्जांपल आप देख सकते हो, रशियन मार्केट ही यहाँ पे मेन रीजन है। अभी देखना पड़ेगा कोई ना कोई तो बहुत बड़ी खबर आई होगी, वरना कोई भी मार्केट आठ साढ़े आठ नौ परसेंट नहीं गिरता है। सो यही उसके पीछे का मेन रीजन देखने को यहाँ पे मिला है। बाकी चीज़ों की अगर हम लोग बात करें option chain and all that, right, उससे रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आठ सौ के नीचे जाना थोड़ा सा मुश्किल ही था, क्योंकि इससे रिलेटेड अगर आप ऑप्शन चेन थोड़ा पढ़ना जानते हो तो वहाँ पे एक अच्छा खासा लेवल हम लोग को देखने को मिल रहा था। चलिए थोड़ा सा वो भी फॉर्मेलिटी कर ही लेते हैं।
राइट। इन्वेस्टर वालों लोगों के लिए चैनल है। ये देखिए पंद्रह आठ सौ के नीचे आना थोड़ा सा मुश्किल था, क्योंकि अगर आप देखोगे यहाँ पे बड़े-बड़े हम लोगों को यहाँ पे ऑर्डर्स लगते हुए देखने को यहाँ पे मिले थे। इसके नीचे जाना मतलब लिटरली इन लोगों की धज्जियां उड़ने के बराबर थी, बट समहाउ उन्होंने मैनेज किया एंड पंद्रह आठ सौ के ऊपर ही क्लोजिंग देखने को मिली है। ये लेवल्स चेंज होते रहते हैं। एंड सोलह हज़ार की अगर हम लोग बात करें तो वो वैसे भी एक होल नंबर है एंड वहाँ पे एक ज़बरदस्त रीज़न भी मिल गया, मतलब बोलते हैं ना रीज़न के लिए एक बहुत बड़ा रीज़न मिल गया, तो बहुत अच्छा ट्रिगर करें, मतलब शॉर्टर्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें बहुत ही अच्छा खासा उन्होंने पैसा आज के दिन यहाँ पे कमाया होगा along with the reason, right. So हम लोग जरूर कह सकते हैं दोस्तों ये जो हम लोगों को गिरावट देखने को यहाँ पे मिली है, nifty की बात करें, पूरे दुनिया भर की बात करें, राइट, उसके पीछे का main reason yes Russian market ही है, वही अभी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला है। सो जरूर चलो आप एक काम कर लेना, कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना ऐसी कौन सी खबर आ गई है रशिया से। रशिया में ही आप लोगों को खबर मिलेगी, वहीं पे ही कोई पुतिन ने कोई धमकी दी है, एक बार जरूर चेक कर लेना, आपको कोई ना कोई ज़रूर अपडेट यहाँ पे मिल जाएगा, वरना उसके बन-, बिना आठ नौ परसेंट नहीं गिरता है दोस्तों मार्केट, राइट। हमारा मार्केट की अगर हम लोग बात करें nifty की, तो अभी एक साल का डेटा अगर मैं बताऊँ टॉप लेवल से अभी तक कितना गिरा है, लगभग सम, समवेयर अराउंड बारह तेरह चौदह पंद्रह परसेंट, चलो पंद्रह परसेंट पकड़ लेते हैं। अभी के मुताबिक नौ परसेंट गिरा है सिर्फ अभी के मुताबिक। कौन सा रशियन मार्केट, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कुछ ना कुछ बड़ी खबर हम लोग को देखने को मिल रही है, इससे रिलेटेड अपडेट भी आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। सो आशा करता हूँ मेन चीज़ आप लोगों को समझ में आएगी कि क्यों अचानक बाजार गिरा और उसके पीछे का मेन कारण ये एक ही कारण है दोस्तों जिसके चलते पैनिक देखने को मिला है। सो अभी तक आपने डीमैट अकाउंट भी ओपन नहीं किया है दोस्तों, तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को पच्चीस वीडियो की लिस्ट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। अगर आप लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन करते हो, आपका नाम और कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है इतना मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, तो पच्चीस वीडियो की लिस्ट आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएगी। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा, बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी, तो आप चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। और जैसे मैंने आप लोगों को होमवर्क दिया है, जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कौन सी खबर आई है रशिया से रिलेटेड कि इसके चलते ये पैनिक देखने को मिल रहा है। सो फिलहाल इस वीडियो को यहीं पे रोकना चाहूंगा। That's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।